A capacitor is charged by connecting a battery across its plate. It store energy U. Now the battery is disconnected and another identical uncharged capacitor is connected across it. Then the energy stored by both the capacitor of the system will be. तो बेटा स्टार्टिंग में उसने क्या बोला कि अपने पास एक चार्ज capacitor है, इस capacitor को हमने चार्ज किया बैटरी लगा के, है ना, बैटरी लगा के चार्ज किया तो मान लेते हैं इसकी कैपेसिटेंस सी है और इसका पोटेंशियल कितना हो गया वी, ठीक है। अब हमने इससे बैटरी डिस्कनेक्ट कर दी, डिस्कनेक्ट करने के बाद हमने एक दूसरा आइडेंटिकल अनचार्ज capacitor इसके साथ कनेक्ट किया अक्रॉस इट। अक्रॉस इट का मतलब बेटा ऐसे डायग्राम बना लो, उसके सामने लगा दिया ना, जैसे पहले बैटरी अक्रॉस इट थी तो अब ऐसे capacitor अक्रॉस इट है, ये इसकी कैपेसिटेंस सी है बट इसका पोटेंशियल क्या है ज़ीरो है, ठीक है। अब एक्चुअली में अगर दो capacitor ऐसे लगे होते हैं तो तुम्हें कॉमन पोटेंशियल का फॉर्मूला लगाना है। उसने तुमसे पूछा हुआ है एनर्जी स्टोर, तो एनर्जी तभी पता लगेगी जब तुम्हें दोनों का पोटेंशियल पता लगेगा ना। तो भाई मान लेते हैं इसका जो कॉमन पोटेंशियल है यहाँ एक्स है और यहाँ पे क्या है बेटा ज़ीरो। तो याद करो कॉमन पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है, X equals to C one V one, C one V one plus C two V two, तो वो तो अनचार्ज है, divided by C one plus C two, two C, मतलब इसका पोटेंशियल अपने पास आ जाएगा वी बाई टू, है ना। यानी अब दोनों का potential after sharing of charge ये बन चुका है वी बाई टू। अब फाइनल एनर्जी तुम लिख सकते हो, इनिशियली उसने बोल रखा है कि इसके पास एनर्जी यू है, इसके पास मतलब सिर्फ इस अकेले capacitor के पास, हाँ। तो यू की वैल्यू तो बेटा हम लिखें तो यू की वैल्यू तो अपने पास क्या आएगी, हाफ सी वी स्क्वायर, ये यू इनिशियल है। यू फाइनल सिस्टम का लिखेंगे, सिस्टम का लिखना बेटा, तो half C V by two का होल स्क्वायर, ठीक है, इंटू टू कर देता हूँ दोनों की, तो ये अपने पास आ जाएगा you by four ना। तो इसका मतलब जो फाइनल पोटेंशियल है वो अपना कितना रह चुका है, यू बाई फोर। तो कौन सा आंसर होगा अपना, तो अपना आंसर होगा बेटा सी।
जी इधर हो जाओ।